बाकी सभी लोगों के लिए वो एक नेक, मिलनसार और समानुभूति रखने वाली इंसान है। परमेश्वर में विश्वास रखने के बाद उसके भाई-बहन स्नेही और एक अच्छे अगुआ होने पर उसकी सराहना करते हैं। तो फिर वो खुद को एक अच्छा इंसान क्यों नहीं मानती? अपने अनुभव से वो क्या समझ पाती है? इसके बाद वो कैसे बदल जाती है?
बचपन से ही मेरे माता-पिता ने मुझे लोगों से दोस्ताना बर्ताव करना, सहानुभूति रखना और मिलनसार होना सिखाया। अगर मेरे आसपास के लोगों की कोई समस्या या कमियाँ होती, तो मैं ये उनके सामने उजागर नहीं कर पाती थी। इस शिक्षा के कारण मेरा कभी किसी के साथ मनमुटाव या झगड़ा नहीं हुआ। मेरे आसपास के लोग मुझे नेक दिल मानते और मेरे साथ जुड़ना चाहते। मुझे भी लोगों के साथ यूँ पेश आना अच्छा लगता। परमेश्वर में विश्वास रखने के बाद भी मैं भाई बहनों के साथ इसी तरह मिलजुल कर रहती थी, खास तौर से कलीसिया अगुवा बनने के बाद। लगा मुझे सबसे दोस्ती बनाकर रखनी चाहिए, यूँ ही किसी पर दोष नहीं मढ़ना चाहिए। इस तरह हमारे बीच का अच्छा रिश्ता खराब नहीं होता। वे मेरे साथ मिलजुल कर रहना चाहते। एक अच्छी अगुवा के रूप में वो मेरी तारीफ करते। आ, मैंने देखा एक समूह अगुवा बहन जोअन जिम्मेदारी के बिना कर्तव्य निभा रही थी। मैंने उसे कई बार याद दिलाया, आ, समूह अगुवा के तौर पर तुम्हें भाई बहनों की हालत समझनी चाहिए और समूह कार्य की खबर रखनी चाहिए। मगर फिर भी उसने ये नहीं किया, तो मुझे उसे फिर से याद दिलाकर इसका कारण पूछना पड़ा। उसने कहा कि उसके पास सिर्फ एक घंटे का खाली वक्त था, तब वो फेसबुक और फिल्में देखा करती थी, इसलिए उसने किसी भी चीज की खोज खबर नहीं ली।
फिर वो यूँ ही काम निपटाती रही।
हाँ।
बिल्कुल। यह सुनकर मैं नाराज हो गई। मैंने सोचा, तुम इतनी आलसी हो, जरा भी जिम्मेदारी नहीं उठाती हो। जब भाई बहन सभाओं में नहीं आते तो तुम उन्हें सहारा देने के बारे में नहीं सोचती। इतने गैर जिम्मेदार होने पर मैं उसका निपटान करना चाहती थी, मगर मुझे लगा निपटान करने पर कहीं वो मुझसे दूरी न बना ले और कहे कि मैं एक अच्छी अगुवा नहीं हूँ, मिलनसार नहीं हूँ। मैं हमारा मैत्रीपूर्ण रिश्ता खराब नहीं करना चाहती थी, तो निपटान करने के बजाय मैंने उसे प्रोत्साहित किया। मैंने कहा, तुम इस खाली वक्त का इस्तेमाल भाई बहनों की हालत समझने की कोशिश में लगा सकती हो, फिर तुम अपना कर्तव्य ठीक से निभा सकोगी।
ओह, इसके बाद उसका कामकाज कैसा रहा?
आह, कुछ दिन तक अच्छा किया, मगर वही समस्या फिर से उभरती रही। उसके अपना कर्तव्य यूँ ही निपटा देने के कारण नए सदस्य सभाओं में भाग लेने में अनियमित हो गए। कुछ ने तो आना जरूरी ही नहीं समझा।
ओह।
बड़ी गंभीर बात है।
मैं बहुत नाराज थी। ये समूह अगुवा इतनी गैर जिम्मेदार थी। मैं उसका निपटान करना चाहती थी।
पर यह सोचकर कुछ नहीं कहा कि वो मुझसे दूरी न बना ले। इन नए सदस्यों के सिंचन और उन्हें सहारा देने का काम मुझे ही करना पड़ा।
हाँ, आपने जोन की समस्या देखी, लेकिन उसे नहीं बताया। उसने खुद भी नहीं पहचाना, इसलिए उसके बदलने का सवाल नहीं था।
हाँ।
सही है। इन नए सदस्यों से बात करने के बाद मुझे पता चला कि वे सभाओं में इसलिए नहीं आते थे क्योंकि उनकी बहुत सी मुश्किलें हल ही नहीं हुई थीं। मगर जोअन ने पहले मुझे बताया था कि उन लोगों ने संदेशों का जवाब नहीं दिया था। अपने कर्तव्यों के प्रति जोअन का रवैया देखकर मैं सच में उसका निपटान करना चाहती थी। मैं उसे उसकी गैर जिम्मेदारी के गंभीर परिणामों के बारे में बताना चाहती थी।
हम्म।
लेकिन मैं एक अच्छी अगुआ भी बनना चाहती थी जो स्नेही और मिलनसार हो। इसलिए मैंने अपना इरादा बदल दिया और उसे प्रोत्साहित करने की बातें कहीं। इस वजह से वह कभी नहीं बदली। एक सभा में जोअन ने शिकायत की, मैं इस समूह में बहुत समय से हूँ, किसी ऊंचे रुतबे वाले पद पर मेरी तरक्की क्यों नहीं की गई? जोन की बात सुनकर मैंने सोचा, तुम इतनी आलसी हो, अपना कर्तव्य यूं ही निपटा देती हो और गैर जिम्मेदार हो, तुम्हें भला कैसे तरक्की दी जाती?
अब आपने इस बार उसे उसकी समस्या बताई?
नहीं। हम्म, हालांकि मैं उससे नाराज थी, फिर भी उसे ये कहकर सुकून पहुंचाया, हम अपना कर्तव्य परमेश्वर की व्यवस्था के कारण करते हैं। हमारे कर्तव्य भले ही अलग हैं, पर हम सभी नए सदस्यों का सिंचन और ईश कार्य का अनुभव कर रहे हैं। मुझे लगा इससे वह सोचेगी कि मैं उसे समझती हूँ, उसकी परवाह करती हूँ और मैं एक अच्छी अगुआ हूँ। इसलिए दूसरों की समस्या देखने पर भी मैंने उन्हें उजागर नहीं किया। इसके बजाय मैं प्रोत्साहन देने के बोल बोल देती। सोचती इससे सबके दिलों में मेरे मिलनसार होने की अच्छी छवि बनी रहेगी। एक बार अ, सुसमाचार उपयाजिका एडना और समूह अगुआ एन के बीच नहीं बन रही थी।
हम्म।
एडना ने मुझसे गुस्से से कहा, एन बहुत आलसी है। मैंने उसके समूह के लोगों की हालत और मुश्किलों के बारे में पूछा तो उसने बहुत देर से जवाब दिया। मुझे उनकी हालत का पता नहीं चला, यानी वह अपना कर्तव्य अच्छे ढंग से नहीं निभाती हैं। मैं जानती थी कि एडना का स्वभाव थोड़ा अहंकारी था। अक्सर वो दूसरों को आदेश देती जिसे स्वीकारना उनके लिए मुश्किल होता। और एन को अपने गौरव की चिंता थी। संभव है उसने एडना का लहजा सुना हो और उसे अच्छा न लगा हो, इसलिए जवाब न देना चाहा हो। मैं यह बात एडना के ध्यान में लाना चाहती थी, लेकिन मैं ये नहीं चाहती थी कि उसका दिल दुखे या वो सोचे कि मैं उसे नहीं समझती। तो मैंने उससे दोस्ताना ढंग से कहा, शायद एन व्यस्त रही हो और उसने तुम्हारा संदेश न देखा हो।
इसके बाद मैं एन के पास गई तो एन ने नाखुश होकर कहा, एडना बहुत घमंडी है, वो पूछती रहती है मैं कर्तव्य कैसे निभाती हूँ, इसलिए मैं जवाब नहीं देना चाहती हूँ। वो नहीं चाहती थी कि दूसरे उसे सलाह दें, मैं उसे ये याद दिलाना चाहती थी, लेकिन मुझे लगा वो ये बात नहीं मानेगी और इससे हमारे बीच का तालमेल नष्ट हो जाएगा। तो मैंने कहा, हो सकता है तुमने एडना को गलत समझा हो, वो बस चाहती है तुम अपना कर्तव्य सही ढंग से निभाओ। मैंने उससे सिर्फ सुकून और प्रोत्साहन के दो बोल बोले, उसे उनकी समस्याएँ नहीं बताईं।
हाँ, आप इस तरह कोई समस्या नहीं सुलझा पाई।
हाँ।
बिल्कुल, उनमें से कोई भी खुद को नहीं समझता था। एडना अब भी एन के कामकाज की खोज खबर नहीं रख पाती थी और एन को लगता उसके साथ गलत हुआ है और वह यह कर्तव्य नहीं निभा सकती थी। मुझे पता था एक अगुआ के रूप में मैं अपनी जिम्मेदारियाँ नहीं निभा रही थी, यानी उन लोगों को अपनी समस्याओं का एहसास नहीं हो पाया था। इन नतीजों का कारण मैं ही थी। मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की, मुझे प्रबुद्ध करने की विनती की। परमेश्वर के वचनों में मैंने पढ़ा, सत्य का अभ्यास करना खोखले शब्द और कुछ वाक्यांश बोलना नहीं है। जीवन में व्यक्ति का सामना चाहे किसी भी चीज से हो, यदि यह इंसानी आचरण के सिद्धांत, घटनाओं पर दृष्टिकोण या कर्तव्य निर्वहन के मामले से जुड़ा हो, तो उन्हें विकल्प चुनना होता है और उन्हें सत्य खोजना चाहिए। परमेश्वर के वचनों में सिद्धांत तलाशने चाहिए और तब उन्हें अभ्यास का मार्ग खोजना चाहिए। इस तरह का अभ्यास करने वाले ही सत्य के मार्ग पर चलते हैं। कितनी भी बड़ी मुसीबतें आने पर इस तरह सत्य के मार्ग पर चल पाना पतरस के मार्ग पर चलना और सत्य का अनुसरण करना है। उदाहरण के तौर पर लोगों से बातचीत करते समय किन सिद्धांतों का पालन करना चाहिए? तुम्हारा मूल दृष्टिकोण यह है कि तुम्हें किसी को ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए, बल्कि शांति बनाए रखनी चाहिए, किसी की छवि नहीं बिगाड़नी चाहिए। इस दृष्टिकोण के दायरे में जब तुम कोई अपराध या सिद्धांतों का उल्लंघन होते देखते हो, तो तुम उस व्यक्ति के साथ इस मामले को उठाने की बजाय उसे सह लोगे। अपने दृष्टिकोण से सीमित होकर तुम किसी को ठेस नहीं पहुंचाना चाहते। तुम चाहे जिसके साथ जुड़ो, प्रतिष्ठा, भावनाओं या बरसों के मेलजोल से बने जज्बात के कारण, तुम हमेशा उस व्यक्ति को खुश करने के लिए अच्छी अच्छी बातें कहोगे। जहां तुम्हें कुछ चीजें असंतोषजनक लगती हैं, तुम उन्हें सह लेते हो। अकेले में भड़ास निकाल उसकी आलोचना कर लेते हो, लेकिन आमने सामने तुम उसके साथ संबंध खराब नहीं करते, रिश्ता बनाए रखते हो। ऐसे आचरण के बारे में क्या सोचते हो? क्या ऐसा व्यक्ति जी हुजूरी करने वाला नहीं है? क्या वो धूर्त नहीं है? यह आचरण के सिद्धांतों का उल्लंघन है।
तो क्या इस तरह से कार्य करना नीचता नहीं है? ऐसा करने वाले न तो अच्छे लोग होते हैं और न ही नेक होते हैं। तुमने चाहे कितने भी कष्ट सहे हों, कोई भी कीमत चुकाई हो, यदि तुम्हारा आचरण सिद्धांतों से रहित है तो तुम असफल हो गए हो और परमेश्वर के सामने तुम्हें कोई स्वीकृति नहीं मिलेगी, ना ही वो प्रसन्न होगा। आमीन।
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 परमेश्वर के वचनों द्वारा मैं समझ गई कि चाहे कुछ भी हो जाए, सत्य पर अमल करना यानी लोगों का दिल दुखाने से डरे बिना सत्य के सिद्धांतों के अनुसार कर्म करना होता है। लेकिन भाई बहनों के साथ मेलजोल करते समय मैं छवि, रुतबा और तालमेल बनाने पर ध्यान देती थी। एक मिलनसार इंसान बनने की कोशिश करती थी ताकि भाई बहनों की सराहना पा सकूं, मगर मैंने सत्य पर अमल करने की अनदेखी की। जब मैंने जोअन को बिना किसी जिम्मेदारी के आलसी बनकर अपना कर्तव्य निभाते देखा, तो मैंने गैर जिम्मेदार होने के लिए उसका निपटान करना चाहा, लेकिन उसके साथ अच्छा रिश्ता बनाए रखने के लिए और महसूस कराने के लिए कि मैं एक अच्छी अगुआ हूँ, मैंने उसकी समस्या उजागर नहीं की। नतीजतन उसकी गैर जिम्मेदारी के कारण कुछ नए सदस्य अपनी समस्याएं नहीं सुलझा पाए और वे सभाओं में नहीं आए। एडना और एन के साथ मैंने देखा कि वे स्नेह के साथ सहयोग नहीं कर सकते थे और खुद को नहीं जानते थे। लेकिन खुद को जानने में उनकी मदद करने के बजाय मैंने अस्पष्ट समाधान दिए, सुकून के बोल बोलकर उनके बीच का झगड़ा कम करने की कोशिश की। नतीजतन एडना अब भी काम की खुशखबर रखने में असमर्थ थी और एन कर्तव्य ढंग से नहीं निभा रही थी। वह चाहती थी कोई उसका काम संभाले। मैंने देखा कि एक स्नेही और मिलनसार अच्छी अगुआ की अपनी छवि बनाए रखने के लिए मैंने परमेश्वर के घर के हितों की रक्षा नहीं की। मैंने लोगों के साथ रिश्ते बनाए रखने के लिए काम का नुकसान होने दिया। मैं बहुत स्वार्थी और घिनौनी थी। मैं खुशामदी और कपटी इंसान थी। मेरा काम करने का तरीका और आचरण पूरी तरह से भ्रष्ट स्वभाव पर आधारित था। लोग भले ही मेरी सराहना करें, परमेश्वर कभी मेरी सराहना नहीं करेगा।
हम्म।
इसके अलावा मैंने भाई बहनों की समस्याओं को कभी उजागर नहीं किया, सत्य पर संगति भी नहीं की। इसलिए वे अपना भ्रष्ट स्वभाव न पहचान कर कर्तव्य नहीं निभा पाए, जिससे सुसमाचार कार्य प्रभावित हुआ। इसका एहसास होने पर ही मैं देख पाई कि मैं बिल्कुल भी एक नेक इंसान नहीं थी, क्योंकि मैं भाई बहनों के जीवन प्रवेश में आगे बढ़ने में मदद नहीं कर रही थी। इसके बजाय मैं सबसे आदर पाने की कोशिश कर रही थी, जिससे परमेश्वर को नफरत है।
हाँ, कभी कभी मैं भी ऐसा ही करती हूँ। अपनी छवि की खास परवाह करती हूँ और दूसरों की समस्याएँ देखकर मैं कुछ नहीं कहती। लेकिन इससे भाई बहनों को और परमेश्वर के घर के कार्य को नुकसान होता है।
हाँ।
बिल्कुल। इसका एहसास होने पर मुझे बहुत दुख हुआ। तो मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की, अपना भ्रष्ट स्वभाव ठीक करने का रास्ता दिखाने की विनती की।
हम्म।
बाद में एक बहन ने परमेश्वर के वचनों का एक अंश भेजा।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, अच्छा व्यवहार के पीछे के सार, जैसे कि सुलभ और मिलनसार होने को एक शब्द में बयां किया जा सकता है, दिखावा। ऐसा अच्छा व्यवहार परमेश्वर के वचनों से उत्पन्न नहीं होता, न ही सत्य का अभ्यास या सिद्धांत के अनुसार कार्य करने से होता है। फिर ये कैसे उत्पन्न होता है? ये लोगों के इरादों, षड्यंत्रों से पैदा होता है, उनके दिखावे, नाटक करने और धोखेबाज होने से पैदा होता है। जब लोग इन अच्छे व्यवहारों से चिपके रहते हैं तो उनका उद्देश्य मनचाही चीजें पाना होता है। यदि न मिलें तो वे कभी भी इस तरह से खुद को दुखी करके अपनी इच्छाओं के विपरीत नहीं जिएंगे। अपनी इच्छाओं के विपरीत जीने का क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि उनकी वास्तविक प्रकृति शिष्टता, निष्कपटता, सौम्यता, दयालुता और सदाचार की नहीं होती, जैसा कि लोग सोचते हैं। वे अंतरात्मा और विवेकानुसार नहीं जीते, बल्कि वे एक उद्देश्य विशेष या अपेक्षा को पूरा करने के लिए जीते हैं। उनकी वास्तविक प्रकृति स्थिर नहीं रहती और अज्ञानी होती है। परमेश्वर द्वारा प्रदत्त नियमों और आज्ञाओं के बिना लोगों को पता नहीं होता कि पाप क्या है। क्या मानव जाति पहले ऐसी ही नहीं थी? जब परमेश्वर ने नियम और आज्ञाएं जारी कीं, तब जाकर लोगों को पाप के बारे में कुछ समझ आया। लेकिन तब भी उनके मन में सही गलत या सकारात्मक और नकारात्मक चीजों की कोई धारणा नहीं थी। तो ऐसी स्थिति में वे बोलने और पेश आने के सही सिद्धांतों से अवगत कैसे हो सकते थे? क्या उन्हें पता था कि सामान्य मानवता में पेश आने के कौन से तरीके, कौन से अच्छे व्यवहार होने चाहिए? क्या वे जान सकते थे कि वास्तव में अच्छा व्यवहार किस तरह से आता है? इंसानियत से जीने के लिए उन्हें किन बातों का पालन करना चाहिए?
उन्हें जानकारी नहीं हो सकती थी। लोग अपनी शैतानी प्रकृति के कारण, अपनी सहज प्रवृत्ति के कारण केवल दिखावा कर सकते थे। शालीनता और गरिमा से जीने का नाटक कर सकते थे। इन्हीं चीजों ने परिष्कृत और समझदार होने, मृदु आचरण करने, विनम्र होने, बुजुर्गों का सम्मान करने, युवाओं की देखभाल करने, मिलनसार और सुलभ होने जैसे कपट को जन्म दिया। इस प्रकार धोखे की ये तरकीबें और तकनीकें सामने आईं। और एक बार जब ये चीजें सामने आ गईं तो लोग चुनकर इनमें से एक दो कपट से चिपक गए। कुछ लोगों ने मिलनसार और सुलभ होना चुना, कुछ ने परिष्कृत और समझदार होना चुना, कुछ ने सौम्यता चुनी, कुछ ने विनम्र होना, बुजुर्गों का सम्मान करना और युवाओं की देखभाल करना चुना, और कुछ ने तो इन सारी चीजों को ही चुन लिया। फिर भी मैं ऐसे अच्छे व्यवहार वाले लोगों को एक शब्द से परिभाषित करता हूं। वो शब्द क्या है? चिकना पत्थर। चिकने पत्थर क्या होते हैं? ये नदी के किनारे के वे चिकने पत्थर होते हैं जिनका नुकीलापन बरसों बहते जल से घिस-घिस कर चिकना हो गया है। हालांकि उन पर पैर रखने से चोट नहीं लगती है, लेकिन लापरवाही करने पर लोग उन पर फिसल सकते हैं। दिखने में और आकार में ये पत्थर बहुत सुंदर होते हैं, लेकिन घर ले जाने पर बेकार साबित होते हैं, किसी काम के नहीं होते। मगर तुम उन्हें फेंकना भी नहीं चाहते, लेकिन रखने का भी कोई मतलब नहीं होता। चिकना पत्थर यही होता है। मेरे हिसाब से ऐसे अच्छे व्यवहार वाले लोग नीरस होते हैं। वे बाहर से अच्छे होने का ढोंग करते हैं, लेकिन कभी सत्य नहीं स्वीकारते। वे अच्छी लगने वाली बातें करते हैं, लेकिन वास्तविक कुछ नहीं करते। वे चिकने पत्थरों के अलावा और कुछ नहीं होते।
आमीन।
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 मिलनसार और स्नेही होने जैसे नेक कर्मों का सार छल कपट और स्वांग होता है।
हम्म।
ऐसा करके लोग खुद को अच्छा दिखाते हैं।
हाँ।
हाँ, परमेश्वर के खुलासे के बिना हम फर्क नहीं बता सकते।
हाँ।
पहले मुझे हमेशा लगता था कि मिलनसार और स्नेही लोग नेक इंसान होते हैं। मैंने कभी नहीं सोचा कि ऐसे नेक कर्मों के पीछे शैतानी भ्रष्ट स्वभाव होता है, निजी लक्ष्य और इरादे होते हैं। मैं बचपन से ही एक मिलनसार और स्नेही इंसान बनने की कोशिश करती थी। विचारशील और स्नेही होने को लेकर सभी मेरी सराहना करते थे, लेकिन अपने दिल की गहराई में मैं बस लोगों से आदर और सराहना पाने की कोशिश करती रहती थी। मैं मिलनसार और स्नेही होने के मुखौटे का इस्तेमाल अपने भाई-बहनों की आंखों में धूल झोंक कर उन्हें छलने के लिए करती थी। मैंने देखा कि परमेश्वर ऐसे अच्छे बर्ताव वाले लोगों को चिकने पत्थर मानता है। ये पत्थर बाहर से अच्छे दिखते हैं, लेकिन उन पर फिसलना आसान होता है और उनका कोई व्यवहारिक उपयोग भी नहीं है।
हम्म।
मगर मुझे एहसास हुआ कि मैं ऐसी ही थी, एक ऐसी इंसान जो मिलनसार और स्नेही दिखाई देती थी, मगर भाई-बहनों की कोई व्यवहारिक मदद नहीं कर सकती थी। मेरा दिल छल कपट और धूर्तता से सराबोर था। मैं सबके प्रति दयालु थी, किसी का दिल नहीं दुखाती थी। एक खुशहाल साधन से चिपकी रहने वाली चापलूस और एक कपटी पाखंडी थी, ठीक वैसे ही जैसे परमेश्वर के वचन खुलासा करते हैं। बीच का रास्ता लेने वाले सबसे कुटिल होते हैं। वे किसी का अपमान नहीं करते। वे लोगों को खुश करने वाले होते हैं और कोई भी उनकी वास्तविकता नहीं जान सकता है। ऐसा व्यक्ति एक जीवित शैतान है। मैं सोचती थी कि परमेश्वर और दूसरे लोग मिलनसार लोगों को पसंद करते हैं, उन्हें स्वीकृति देते हैं। मगर अब मैं जानती हूँ, मेरे कर्म सत्य के सिद्धांतों और परमेश्वर के वचन के अनुरूप नहीं थे। मैं सिर्फ अपना कपटी स्वभाव दिखा रही थी। ऐसे लोगों की कोई गरिमा या चरित्र नहीं होता। परमेश्वर उनसे घृणा करता है। मैं जानती थी अगर मैं प्रायश्चित कर नहीं बदली तो एक दिन परमेश्वर मेरा खुलासा कर मुझे त्याग देगा। मैं ऐसी इंसान नहीं बनना चाहती थी। तो मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की और प्रायश्चित किया, मेरा स्वभाव बदलने, सत्य पर अमल करने की शक्ति देने और परमेश्वर और भाई-बहनों के प्रति एक सच्चा दिल रखने में मदद करने की विनती की।
हम्म।
एक दिन एक बहन ने मुझे परमेश्वर के वचनों के दो अंश भेजे। वह मानक क्या है जिससे किसी व्यक्ति के कर्मों का न्याय अच्छे या बुरे के रूप में किया जाता है? यह इस बात पर निर्भर करता है कि उसमें अपने विचारों, अभिव्यक्तियों और कार्यों में सत्य को व्यवहार में लाने और सत्य की वास्तविकता को जीने की गवाही है या नहीं। यदि तुम्हारे पास यह वास्तविकता नहीं है या तुम इसे नहीं जीते, तो बेशक तुम एक कुकर्मी हो।
अगुवाओं और कार्यकर्ताओं की जिम्मेदारियाँ। एक, परमेश्वर के वचनों को खाने पीने और समझने और उसकी वास्तविकता में प्रवेश करने में लोगों की अगुवाई करो। दो, हर तरह के व्यक्ति की स्थितियों से परिचित हो और जीवन प्रवेश से संबंधित जिन विभिन्न कठिनाइयों का वे अपने जीवन में सामना करते हैं उनका समाधान करो। तीन, उन सिद्धांतों पर संगति करो जिन्हें प्रत्येक कर्तव्य ठीक से निभाने के लिए समझा जाना चाहिए। चार, विभिन्न कार्यों के निरीक्षकों और विभिन्न महत्वपूर्ण कार्यों के लिए जिम्मेदार लोगों की स्थितियों से अवगत रहो और आवश्यकता अनुसार तुरंत उन्हें बदलो ताकि लोगों के गलत उपयोग से होने वाला नुकसान रोका या कम किया जा सके और कार्य की दक्षता और सुचारू प्रगति की गारंटी दी जा सके। पाँच, हर परियोजना की स्थिति और प्रगति की जानकारी रखो और कार्य में आने वाली समस्याएँ ठीक करने, विचलन सही करने और चूक सुधारने में तुरंत सक्षम हो ताकि वह सुचारू रूप से आगे बढ़े।
आमीन।
आमीन।
आमीन। परमेश्वर के वचनों से मैंने जाना कि हमारी मानवता का आकलन करने का परमेश्वर का मानक यह नहीं है कि हम कितने नेक कर्म करते हैं, बल्कि ये है कि क्या हम परमेश्वर के आज्ञाकारी हैं। क्या हमारी सोच और करनी सत्य पर अमल करने की गवाही देती है? सिर्फ ऐसे लोगों में ही अच्छी मानवता होती है।
हाँ।
हाँ।
मैंने जुआन को अपना कर्तव्य यूँ ही निभाते और गैर जिम्मेदार होते देखा। साथ ही एडना और एन को भ्रष्ट स्वभाव जीते और अनदेखी करते देखा। इन सब चीजों ने कलीसिया के कार्य को नुकसान पहुंचाया। एक कलीसिया अगुआ के तौर पर मुझे उनके साथ संगति कर उन्हें उजागर करना चाहिए था, मगर मैंने उनसे मीठे बोल बोलकर शांति दूत बनने की कोशिश की।
हम्म।
परमेश्वर के घर के कार्य को नुकसान होते देखकर भी मुझे अपनी अच्छी छवि बनाए रखनी थी। न सिर्फ मेरे पास सत्य पर अमल करने की गवाही नहीं थी, मैं एक कलीसिया अगुआ के तौर पर नाकाम थी और मैंने भाई बहनों के जीवन प्रवेश में मदद नहीं की थी। मैं सोचती थी अगर मैं भाई बहनों के साथ स्नेह से रह सकी और वे महसूस कर सके कि मैं मिलनसार और स्नेही हूँ तो मैं एक अच्छी अगुआ थी। अब लगता है कि ऐसा समझना गलत है।
बिल्कुल। एक सच्ची अगुआ समस्याएँ सुलझाने के लिए सत्य पर संगति करके, सिद्धांत अनुसार काम करके दूसरों का दिल दुखाने से नहीं डरती, उनकी ज़िम्मेदारी उठाती है।
हाँ, अपने भाई बहनों की समस्याओं का सामना होने पर सत्य की वास्तविकताओं में प्रवेश करने में उनकी मदद करने की बजाय मैंने अपनी छवि बचाने की चालें चली, उन्हें सुकून और प्रोत्साहन दिया और असली समस्याओं को नहीं सुलझाया। क्या मैं भाई बहनों को बेवकूफ नहीं बना रही थी?
हम्म।
हम्म।
मुझे एहसास हुआ कि एक अच्छी अगुआ होने की मेरी पहले वाली समझ गलत थी, परमेश्वर की अपेक्षाओं के अनुरूप नहीं थी। मेरी कथनी और करनी परमेश्वर के वचन के सिद्धांतों पर आधारित होनी चाहिए। अगर मैंने सत्य पर अमल नहीं किया तो यह परमेश्वर के प्रतिरोध के मार्ग पर चलना होगा।
सही है।
सही है।
परमेश्वर चाहता है लोग उसके वचनों और अपेक्षाओं के अनुसार बोलें और कर्म करें, बजाय इसके कि पारंपरिक सांस्कृतिक मूल्यों से चिपके रहें, सराहना पाने की कोशिश करें, बेमानी से बोलें और सत्य का अनुसरण न करें।
हम्म।
फिर एहसास हुआ कि मुझे लोगों के साथ अपनी मेलजोल का ढंग बदलना होगा।
हम्म।
हम्म।
एक कलीसिया अगुआ होकर अब मैं अपना कर्तव्य अपनी ही मर्जी से नहीं निभा सकती। मुझे परमेश्वर की इच्छा के अनुसार काम करना होगा। परमेश्वर के वचनों के अनुसार भाई बहनों की मुश्किलें हल करनी होंगी ताकि वे सिद्धांतों के अनुसार अपने कर्तव्य निभा सकें। यह मेरी जिम्मेदारी है।
हम्म।
हाँ।
परमेश्वर के वचन में मुझे अभ्यास का एक मार्ग मिला,
हम्म।
हम्म।
तो मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की और अपनी भ्रष्टता ठीक करने के लिए मार्गदर्शन करने की विनती की।
हम्म।
हम्म।
बाद में मैंने परमेश्वर का वचन पढ़ा।
अ, मैं पढ़ूं?
जरूर, ये रहा।
ठीक है। लोगों को परमेश्वर के वचनों को ही अपना आधार और सत्य को अपना मापदंड बनाने का सर्वाधिक प्रयास करना चाहिए। तभी वे प्रकाश में रह सकते हैं और मनुष्य की सामान्य छवि को जी सकते हैं। जैसा तुम्हारा आचरण है वैसे ही तुम्हारे कार्य हैं। तुम्हारा आचरण ही तुम्हारे कार्यों और व्यवहार को निर्धारित करता है। तुम्हारा व्यवहार तुम्हारे आचरण से अलग नहीं है। केवल सिद्धांत के साथ ही तुम्हारे आचरण का आधार है। जब लोग अपने आचरण का आधार गंवा देते हैं और केवल अच्छे व्यवहार पर ध्यान देते हैं तो इससे अनिवार्य रूप से जालसाजी और ढोंग का जन्म होता है। यदि लोगों के आचरण में सिद्धांत ना हो तो व्यवहार कितना भी अच्छा हो, वे पाखंडी होते हैं। वे कुछ समय के लिए दूसरों को धोखा दे सकते हैं, लेकिन वे कभी भी भरोसेमंद नहीं होंगे। जब लोग परमेश्वर के वचनों के अनुसार कार्य और आचरण करते हैं, तभी उनकी बुनियाद सच्ची होती है। उनका आचरण कैसा होना चाहिए, इस आधार के बिना क्या केवल अच्छे व्यवहार पर ध्यान देकर लोग अच्छे बन सकते हैं? बिल्कुल नहीं। अच्छा व्यवहार लोगों का सार नहीं बदल सकता। केवल सत्य और परमेश्वर के वचन ही लोगों का स्वभाव, विचार और राय बदल सकते हैं और उन्हें सच्चा जीवन प्राप्त करने दे सकते हैं। कभी-कभी सीधे तौर पर लोगों के दोषों, कमियों और गलतियों को बताना और उनकी आलोचना करना आवश्यक होता है। यह लोगों के लिए बहुत ही हितकारी होता है। क्या यह उनकी सच्ची मदद है? क्या यह उनके लिए रचनात्मक है? आमीन।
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 परमेश्वर के वचनों ने मुझे स्वभाव में बदलाव का मार्ग दिखाया। यानी परमेश्वर के वचनों के अनुसार कर्म करना, सत्य को अपने मापदंड की तरह इस्तेमाल करना, ऊपर से नेक दिखने वाले कर्मों का मुखौटा नहीं लगाना, सत्य पर अमल करके ईमानदार बनना। जब मैं चीजों को सत्य के सिद्धांतों के विरुद्ध होते देखूं या भाई बहनों को भ्रष्ट स्वभाव के साथ कर्तव्य निभाते देखूं, तो ईमानदारी से उनसे सिद्धांतों के अनुसार पेश आना चाहिए और संगति कर मसले बताने चाहिए या जरूरी निपटान करना चाहिए।
हम्म।
सिर्फ इसी तरह भाई बहन अपने कर्तव्य निर्वाह में हुए भटकावों को जान पाएंगे और समय से चीजों को सुधार पाएंगे। या भाई बहनों की सच में मदद करना और परमेश्वर के वचन के अनुसार उनके साथ रिश्ते रखना है। लोगों के बीच सामान्य संबंध इसी को कहते हैं।
हम्म।
हाँ।
सत्य पर अमल करने के तरीके को समझने के बाद मैंने खुद से कहा, दूसरों की गलतियों के बारे में बोलने से न डर, हमेशा मीठी बातें ही न कर। परमेश्वर छल करने वालों से घृणा करता है। मेरी कथनी और करनी परमेश्वर के वचनों और सत्य के सिद्धांतों के अनुरूप होनी चाहिए।
हम्म।
बाद में जब मैंने जुआन को फिर से आलस करते देखा तो मैंने उसे बताना चाहा, लेकिन जब इस पर अमल करने का वक्त आया तो ऐसा करना बहुत मुश्किल लगा। मुझे अभी भी फिक्र थी कि कहीं उसके दिल में मेरी अच्छी छवि बिगड़ न जाए। मैंने परमेश्वर के वचनों को याद किया। फिर मुझे एहसास हुआ कि मैं अपने व्यवहार और आचरण में अब भी स्नेही होने पर विचार और भरोसा कर रही थी। मैंने परमेश्वर से मेरा मार्गदर्शन करने की विनती की।
हम्म।
हम्म।
इसके बाद मैंने जोअन के पास जाकर कहा, तुम्हें एहसास है या नहीं, मगर तुम अपना कर्तव्य यूं ही निपटा देती हो। इससे बहुत से नए सदस्य सभाओं में नहीं आते हैं और नए सदस्यों के सिंचन में बहुत देर हो रही है। उसकी समस्या बताने के बाद मैंने अपना अनुभव भी उसके साथ साझा किया।
तो फिर जुअन की प्रतिक्रिया क्या थी?
मुझे लगा वो मुझसे नाराज होकर मेरी अनदेखी करेगी, लेकिन जो हुआ उससे मैं चौंक गई। वह नाराज तो हुई ही नहीं, उसने आत्मचिंतन भी किया और बोली, ये मेरी कमी है और मुझे इसे बदलना होगा।
हाँ, परमेश्वर का धन्यवाद।
फिर वो ईमानदारी से अपना कर्तव्य निभाने लगी और जिन नए सदस्यों का उसने सिंचन किया वो सभाओं में आने लगे। मेरे मार्गदर्शन और मेरी मदद से हमारे बीच का रिश्ता टूटा नहीं, बेहतर हो गया। बाद में जब मैंने फिर से उसकी भ्रष्टता देखी तो मैंने उसे सीधे बता दिया और वह इसे स्वीकार कर खुद को जान सकी।
अब अपने कर्तव्य के प्रति उसका रवैया बहुत बदल गया है। बाद में उसकी तरक्की भी कर दी गई।
वाह, क्या बात है।
बहुत बढ़िया।
आ, उसके बाद मैंने एडना और एन की समस्याएं भी उन्हें बताईं। एडना को उसके अहंकार का एहसास हुआ। उसने कहा कि उसे दूसरों से बात करने का अपना तरीका बदलना होगा और एन अपने भ्रष्ट स्वभाव को पहचान कर बोली कि वह बदलने को तैयार है। इससे मुझे बड़ी खुशी मिली। परमेश्वर का धन्यवाद। सिर्फ परमेश्वर के वचन ही लोगों को बदल सकते हैं।
हाँ।
इन चीजों का अनुभव करके मैं देख सकी कि एक नेक इंसान वो नहीं जो ऊपरी तौर पर अच्छा बर्ताव करे। इसका अर्थ होता है परमेश्वर के वचन पर चलना, सत्य पर अमल करना। ऐसे इंसान से परमेश्वर प्रेम करता है।
सही है।
मैं समझ गई कि दूसरों में समस्याएं देखने पर संगति कर उनकी मदद करनी चाहिए और जरूरी होने पर उनका निपटान करना चाहिए। सिर्फ इसी तरीके से वे अपनी भ्रष्टता का एहसास कर सकते हैं, सिद्धांतों के अनुसार अपना कर्तव्य निभा सकते हैं। उनकी मदद करने का यह सबसे बढ़िया तरीका है।
हाँ, आमीन।
<laughs> अब मुझे भाई बहनों की समस्याएं बताने में डर नहीं लगता। वे मेरे बारे में चाहे जो सोचें, मैं एक ईमानदार इंसान बनना चाहती हूँ। परमेश्वर के घर के कार्य की रक्षा करना चाहती हूँ।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।